राम राम, मैं Devanshu पद्मनाभ। ग्वालियर किले में जब आप प्रवेश करते हैं और <clears throat> अगर आप उरवाई गेट से आ रहे हैं तो मान सिंह तोमर के महल में घुसने से पहले यह जो संरचना है वह सामने आती है, जिसे हम बयासी खंभे कहते हैं। इसका गुंबद देख करके आपको यह भ्रम होगा कि यह मूलतः इस्लामिक आर्किटेक्चर है, लेकिन ऐसा नहीं है। यह एक अति महत्वपूर्ण शिव मंदिर हुआ करता था। जब आप इसके भीतर प्रवेश करेंगे और इसका जो इसकी जो वास्तुकला है उसको ध्यान से देखेंगे, तब आपको यह समझ में आ जाएगा कि यह मूलतः एक हिंदू स्थापत्य था, जिसे बाद में तोड़ करके कारागार के रूप में परिणत कर दिया गया। यह भीतर से बहुत ही आकर्षक है। मैं चाहूँगा कि एक बार मैं आपको ले चलूँ और दिखाऊँ कि यह कितना सुंदर रहा होगा जब यह मंदिर रूप में रहा होगा। आप मेरे साथ बने रहें, धैर्य बनाए रखें। बहुत ही कम सीढ़ियाँ हैं वहाँ ऊपर जाने के लिए। अगले दस सेकंड में मैं वहाँ पहुँच जाऊँगा और आपको इसकी भव्यता से परिचित करवा सकूँगा। यह इसके भीतर जब मैंने प्रवेश किया तो मुझे यह अनुभव हो गया कि यह एक मूलतः हिंदू संरचना रही होगी, जिसे बाद में ये सब जोड़ा गया इस्लामिक इन्वेजन के बाद, जब आक्रांताओं का यहाँ हुआ आगमन। ये बयासी खंभे आप देख सकते हैं, बहुत ही आकर्षक, बहुत ही प्रभावशाली स्थापत्य। और इसके पीछे एक बावड़ी हुआ करती थी। हाँ वो अब भी है, उसमें जल है या नहीं है यह मैं नहीं जानता, लेकिन मैं वहाँ तक भी आपको लिए चलता हूँ। जो इस बात का प्रमाण है कि यह मूलतः एक हिंदू संरचना, यह अत्यंत ही सुंदर बावड़ी है। आप देख सकते हैं इसकी गोलाकार संरचना, और ये काफ़ी गहरी भी मालूम पड़ती है। मैं इसके भीतर ले जाने का प्रयास करता हूँ आपको, लेकिन संभवतः यह बंद मालूम है, नहीं खुला हुआ है। मैं यहाँ पहुँच ही गया हूँ और इस बावड़ी से आपको मैं परिचित कराता हूँ। इसकी विशालता, ये अत्यंत ही गहरी बावड़ी है और इसका व्यास कम से कम सवा सौ फुट होगा, मेरा ऐसा मानना है। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यहाँ पर कितना जल जो है संरक्षित किया जाता होगा। और यहाँ सीढ़ियाँ हैं नीचे, आप देख सकते हैं सीढ़ियाँ। उधर से मैं दिखाने का प्रयास करता हूँ, सूर्य एक विपरीत दिशा में है इसलिए फ्लैश हो रहा होगा, तो मैं इधर आ जाता हूँ। और इसका जो, इसके जो खंभे हैं वो पुनः हिंदू वास्तुकला का जीवंत उदाहरण बन करके खड़े हैं। आप देख लीजिए इन्हें, इनको देख करके आप अनुभव कर सकते हैं कि यह मूलतः हिंदू संरचना रही होगी। यह कुछ रहस्यमय और बड़ी अजीब सी बावड़ी है, जिसे देख करके मुझे रोमांच से मैं भर उठा हूँ। और ये बयासी खंभे जो हैं एक अति महत्वपूर्ण स्थल के रूप में यहाँ पर अभी स्थित है, लेकिन इसे देखने कम लोग आते हैं और मूलतः इसे एक इस्लामिक स्ट्रक्चर मान करके चले जाते हैं। लेकिन मेरा आप सभी लोगों से आग्रह है कि ग्वालियर किले में आते हैं तो यहाँ पर आप अवश्य आएँ। आप इन खंभों को अगर ध्यान से देख पा रहे हैं तो वहाँ भी आप पवित्र प्रतीक चिन्हों को देखते हैं, कहीं कहीं कीर्तिमुख भी है और लता पत्र पुष्पादि का अंकन मिलता है, जो ये प्रमाणित करते हैं कि यह एक मूलतः हिंदू स्थापत्य था। तो इन्हीं शब्दों के साथ मैं यहाँ से विदा लेता हूँ और मैं इस मानता हूँ कि आपको मेरी ये भाव यात्रा निश्चय ही अच्छी लगी होगी। बहुत बहुत धन्यवाद। प्रणाम।